अब हम मध्य भारत को छोड़ते हुए थोड़ा पश्चिम की तरफ घिसकते हैं। पश्चिम या
पश्चिम में देखिए आप, राजस्थान, गुजरात गुजरात, महाराष्ट्र और गोवा, अड़तालीस दो पचास और इक्यावन एक सौ एक और दादरा नगर हवेली और दमन दीव।
उत्तर पश्चिम का आ जाइए। हम्म। हम्म। हम महाराष्ट्र के शुरू करते हैं।
सबसे इंटरेस्टिंग स्टेट है इस बार।
आप खुल के बोलिए, बताइए क्या स्थिति है कि बड़ा पूरे तीन साल तक बड़ा तोड़ फोड़ उठा पटक सीबीआई ईडी ये सब होता रहा, वहाँ क्या कहता है मतदाता और आप क्या समझते हैं उसको?
देखिए बहुत इंटरेस्टिंग है महाराष्ट्र। 48 में से 41 सीट बीजेपी एनडीए के पास थी 19 में, उसमें 48 में से 23 बीजेपी की खुद की थी, 18 शिवसेना की थी, 41 सीट उनकी थी।
2019। ठीक
आज स्थिति यह है कि जनता के सामने में दो एनसीपी है, दो शिवसेना है।
ठीक है।
कांग्रेस और बीजेपी में अगर आप बात करें इंडिपेंडेंट, महाराष्ट्र की राजनीति में बीजेपी मुख्यमंत्री भले बना रही है दो बार से, लेकिन हमेशा शिवसेना के पीछे खड़ी हुई है बीजेपी।
हम्म। हम्म। बीजेपी। हम्म।
वो मराठा सम, सम्मान की लड़ाई शिवसेना ने लड़ी है, मुंबई कर की लड़ाई शिवसेना ने लड़ी है, बीजेपी पीछे रही है। ये तो मोदी जी के आने के बाद फडणवीस सीएम बने और उसी के कारण फिर धीरे धीरे उद्धव ठाकरे से अलगाव हुआ और टूटी पार्टी। आज मजबूरी में शिवसेना एकनाथ शिंदे को फिर सीएम बनाना पड़ा।
मराठा मानुस, हाँ।
अगर एकनाथ शिंदे को ही बनाना था तो उद्धव ठाकरे को बनाने में क्या प्रॉब्लम था, मैं ये पूछता हूं मैं।
हम्म।
क्यों केवल व्यक्तिगत नापसंदगी है? अगर डिप्टी सीएम ही बनना था बीजेपी से तो उद्धव ठाकरे भी तो यही कह रहे थे,
तो बन बन सकते थे।
उद्धव ठाकरे भी यही कह रहे थे कि मेरे को बना दो ढाई साल के लिए, उसको स्वीकार नहीं किया, उससे टूटा संगठन। अब ये स्थिति है। अब इसमें जनता किस एनसीपी को सही मानेगी, किस शिवसेना को सही मानेगी, दोनों में से, और किस तरफ जाएगी, ये बहुत बड़ा सवाल है। महाराष्ट्र को प्रिडिक्ट करना आज की डेट में अच्छे अच्छे सेफोलॉजिस्ट के लिए खतरा है। मैं जो चीज अपनी तरफ से बोलना चाहूंगा वो ये है कि कांग्रेस का आधार पूरे स्टेट में है, माने महाराष्ट्र कांग्रेस का वर्कर बॉम्बे में भी है, विदर्भ में भी है, मराठवाड़ा में भी है, उत्तर महाराष्ट्र में भी है, पश्चिम महाराष्ट्र में भी है।
महाराष्ट्र स्टेट में। हम्म। हम्म।
एनसीपी ज़्यादातर पश्चिम महाराष्ट्र के आसपास केंद्रित है, बीजेपी ज़्यादातर विदर्भ और मराठवाड़ा में केंद्रित है, शिवसेना के दोनों धड़े जो है बॉम्बे और बॉम्बे के आसपास केंद्रित है।
हम्म। ठीक है। हाँ उधर
एक ही पार्टी है कांग्रेस जिसका सब जगह है, जो पैन महाराष्ट्र है।
जो पैन है। हाँ हाँ।
अगर उसके कारण एडवांटेज हुआ तो जो कांग्रेस, शरद पवार और उद्धव का अलायंस है, क्योंकि बड़े चेहरे जो हैं उद्धव और शरद पवार, वो इस अलायंस में है,
हाँ इंडिया अलायंस जिसे हम कहते हैं।
इंडिया अलायंस में, और कैंडिडेट भी अच्छे मजबूत कैंडिडेट हैं दोनों तरफ से।
हम्म। मज़बूत कैंडिडेट। हम्म।
तो नतीजा तो ये है ना कि कुछ भी होगा, इकतालीस तो नहीं आने वाली है।
आप कितना दे रहे हैं और क्यों दे रहे हैं?
इसमें मैं मानता हूं कि बीजेपी मोदी जी के कारण, क्योंकि प्रधानमंत्री है और इधर प्रधानमंत्री का कैंडिडेट नहीं है, अड़तालीस में से 26 सीट एनडीए की आएगी या 24 सीट आएगी और बाकी 24 इधर आ जाएगी, आधा आधा बढ़ जाएगा महाराष्ट्र,
हम्म। इसमें जो आपने एनडीए इंडी करके बांटा है, एनडीए में भाजपा का क्या उम्मीद है कि कितनी सीट लीड करेगी वही?
वही लीड करेगी। तेरह चौदह सीट बीजेपी की आएगी। हाँ, जो 26 लड़ रहे हैं वो तेईस तेईस बीजेपी की थी, वो तेरह चौदह आएगी।
अच्छा, इक्कीस से सी हाँ इकतालीस से सी हाँ सीधे तेरह चौदह आ गए, बहुत बड़ा नुकसान है।
तो नुकसान ही है ना, नुकसान ही है। तो ये तो पीक कर चुके हैं ना, ये बढ़ेंगे कहां भाई? ये कहना कि 370 पार और 400 पार, जो गलती भूपेश बघेल ने की 75 पार, जो गलती अमित शाह ने की थी पैंसठ पार छत्तीसगढ़ में, वही गलती है कि आप बढ़ोगे कहां?
पैंसठ पार। हम्म क्या ये Sudeep जी ये माना जाए कि वहाँ पर ये ईडी और प्रधानमंत्री का कुछ भाषण और छगन भुजबल ये भी कुछ फैक्टर काम किया है क्या?
सब जगह, हर जगह एक मतदाता वर्ग है जो इस तरीके की बातों पे वोट करता है। एक मतदाता का वर्ग है जिसको पांच रुपए किलो राशन पे वोट करता है। एक मतदाता का वर्ग है जो जाति सम्मान के नाम पर वोट करता है। ये पैकेज है, पॉलिटिक्स एक पैकेज है।
हम्म।
तो एक मतदाता का वर्ग है जो जो एजेंसीज के दुरुपयोग को देखता है, उसका, उसको लगता है कि नहीं यार ये दुरुपयोग हो रहा है, ये गलत हो रहा है, ये सरकार गिरा दी गई, तो उस पर भी रिएक्ट करता है। हर तरीके के मतदाताओं का वर्ग है। फिर उन उन्हीं मतदाताओं में आपके कमिटेड वोटर भी होते हैं। जैसे मैं बीजेपी का कमिटेड वोटर हो सकता हूं, लेकिन मुझे
प्रभावित कर सकता है,
लेकिन मुझे किसी के यहां जबरन ईडी भेजना बुरा लग सकता है,
वो प्रभावित आपको प्रभावित कर सकता है।
तो हो सकता है मैं वोट डालने ना जाऊं, हो सकता है मैं उसके बाद भी बीजेपी को वोट डालूं, हो सकता है मैं पलट जाऊं।
तो ये बहुत, ये सिंपल गणित नहीं है, ये केमिस्ट्री है।
हम्म। तो
पॉलिटिक्स ज़्यादातर केमिस्ट्री है, वो कैसे रिएक्ट करेगा, कैसे रिज़ल्ट देगा, वो जब रिज़ल्ट आता है तब पता लगता है कि ये रिज़ल्ट आया।
वहाँ पर ये क्या मराठी अस्मिता जाग उठा है जिसके कारण मोदी लहर पीछे हो?
वो वो वही मराठी अस्मिता को ही उठाया जा रहा है कि गुजराती डोमिनेंस। अगर आप महाराष्ट्र का एकीकरण के आंदोलन को जाओ तो जैसे तमिलनाडु के आंदोलन में एंटी सनातन था और द्रविडियन की बात थी, महाराष्ट्र का आंदोलन एंटी गुजराती था। जो मुंबई स्टेट होती थी, जिसके मोरारजी देसाई सीएम होते थे 1960 के पहले, वो मुंबई स्टेट आधा गुजरात थी और बंबई का एरिया था।
हम्म हम्म दो भाग चला गया।
ये विदर्भ तो इधर था सीपी बरार में, बाकी कई अलग अलग स्टेट थी।
इधर हाँ सीपी बरार का हिस्सा है।
तो जो महाराष्ट्र का एकीकरण हुआ और बंबई हमारा आया, एक रखा गया, वो तो मराठा अस्मिता का प्रतीक है ना।
हम्म अस्मिता का प्रश्न है।
आज उसमें फिर ये बात आ रही है कि गुजराती जो हैं वो डोमिनेट कर रहे हैं। तो ये कितने परसेंट लोगों को असर कर रहा है।
1960 यानी फिर जाग गया है।
हाँ, मोदी जी को ये बात समझ में आई, इसलिए शिंदे को सीएम बनाया है,
एकनाथ शिंदे को।
इसीलिए तो शिंदे को सीएम बनाया है। इस इस हथियार को भोथरा करने के लिए ही सीएम बनाया है। इसीलिए टेंटेड होने के बाद भी अजीत पवार को लेके आए हैं कि कुछ ना हो शरद पवार के फैमिली का एक आदमी तो रहे हमारे साथ, क्योंकि वो भी मराठा छत्रप है।
हम्म मराठा छत्रप को फ़ायदा मिले।
हाँ,
एक स्टेट हमसे छूट गया है जो उत्तर पूर्वी Bihar की बात कर रहे हैं, फिर मैं गुजरात अच्छा तो उसको हाँ उसको थोड़ा सा इसलिए क्योंकि हम लोग
Bihar तो अभी यूपी के साथ आएँगे ना हम, यूपी Bihar वो यादव बेल्ट है, है ना। मैं मैं अभी अभी ना पश्चिम भारत को खत्म कर दे।
हाँ हाँ क्योंकि मैं एकाएक सीधे मध्य भारत में आ गया तो गुजरात आ जाते हैं।
हाँ नहीं नहीं, अब पश्चिम भारत को हम खत्म कर लें। पहले गोवा दो सीट है, गोवा में एक कांग्रेस थी एक बीजेपी थी, वही स्थिति रहेगी।
हम्म हाँ ठीक है। वहाँ क्या है, छोटा सा स्टेट है केंद्र शासित प्रदेश।
वो एक एक जगह ईसाई डोमिनेंस ज़्यादा है, एक जगह हिंदू डोमिनेंस ज़्यादा है, इसलिए वो परिणाम है कि एक जगह हिंदू एक जगह लहर होने पे दोनों बीजेपी, लहर होने पे दोनों कांग्रेस, एक ही सीट का अंतर आएगा, या जो भी आएगा यथा स्थिति रहेगी।
हम्म तो वो दोस्त यथा स्थिति रहेगी। जी हाँ ये भी एक इंटरेस्टिंग स्टेट है।
गुजरात जो है वो इंटरेस्टिंग है, गुजरात बहुत इंटरेस्टिंग है। गुजरात में बीजेपी ने, मोदी जी ने कैलकुलेटेड रिस्क लिया है। मैं को इसको अंडरलाइन करके बोल रहा हूं,
एक कैलकुलेटेड रिस्क को आप किधर जा रहे हैं?
मैं कैलकुलेटेड रिस्क ये है कि पुरुषोत्तम रूपाला जो पाटीदार हैं, कड़वा पटेल हैं, उनके द्वारा कहे गई कुछ बातों पर राजपूत समाज, जिसको वहां दरबार कहते हैं, उन्होंने कड़ी आपत्ति की और इतने तक आपत्ति की कि लाखों की रैली कर करके बोला इसका टिकट काटो।
हम्म हम्म
और उसका टिकट नहीं काटा गया।
रूपाला का।
एक समय था 2008 का चुनाव मेरे को याद है, मैं गुजरात में पूरा घूमा था। उस समय केशु भाई पटेल जो पाटीदार हैं, हालाँकि वो लेउआ पटेल हैं, कड़वा उस समय भी मोदी जी के साथ थे, अलग अलग सेगमेंट है। उस समय उन्होंने पाटीदार लोगों को नाराज करके चुनाव जीता था, सबको एक करके। मोदी जी की एक वो है कला, वही वो हर जगह करते हैं। वो किसी भी स्टेट में या देश में चुनाव लड़ना है तो आइडेंटिफाई करते हैं कि एक कौन सी कम्युनिटी है जो पावरफुल है, जिसने पिछले 50-60 साल में बहुत लाभ बनाया है, उससे जो घृणा है बाकी लोगों के बीच में, उस घृणा को
घोटते हैं।
घोटते हैं। जो उन्होंने हरियाणा में किया जाट के खिलाफ,
हम्म।
जो उन्होंने गुजरात में किया पाटीदार के खिलाफ,
बड़ा उठा पटक हुआ है।
यूपी में करते हैं मुसलमान के खिलाफ, वो एक वो करते हैं, उनका वही तरीका है।
हम्म हम्म।
वो बहुत बड़े माने चाणक्य और गणितज्ञ अमित शाह और मोदी जी को मत मानिए, बहुत सिंपल ये पॉलिटिक्स का फंडा है।
आपने नॉर्मल में उनको चाणक्य मानने से इनकार कर दिया।
मैं बोल रहा हूं ना, ये बहुत सामान्य फंडा है ये पॉलिटिक्स का, कि कौन ये किसी जगह आपको चुनाव लड़ना है, आपको कौन समर्थन करेगा, उससे ज्यादा महत्वपूर्ण यह है कि किसका समर्थन आपको नहीं मिलना चाहिए।
हम्म।
आप किसी सीट पे एक बदनाम माफिया को साथ में लेके घूमेंगे तो पहले दिन चुनाव हार जाएंगे। आपको प्रयास करना चाहिए कि वो बदनाम माफिया आपके बजाय आपके विरोधी के साथ दिखाई दे, उसके 10% वोट आपको अपने आप आ रहे हैं, वो उसका प्रचार करेगा और उसके 10% वोट आपको आएंगे।
हम्म। ऑटोमेटिक।
ये ऑटोमेटिक है ये, इसमें कोई बहुत ज्यादा बड़ा फंडा नहीं है, बहुत बड़ा नहीं है ये।
केमिस्ट्री नहीं है।
तो ये उन्होंने वहां पहले भी किया था और सक्सेसफुली किया। इस बार फिर ये कैलकुलेटेड रिस्क लिया है कि राजपूत दरबार को नाराज करके वो गुजरात का चुनाव लड़ रहे हैं।
कितने सीट है उसमें, कितना आपको लगता है?
सौराष्ट्र और उत्तर महाराष्ट्र, उत्तर गुजरात, इसमें राजपूतों का अच्छा प्रभाव है दरबार का।
हम्म। हम्म हम्म।
अगर असर डलेगा तो आप 26 में से मानो 8 सीट तक वो लोग हरा सकते हैं।
यानी गुजरात में आप कहना चाह रहे हैं कि माइनस हो रहा है भाजपा को?
26 तो थी, 26 से तो ऊपर जाएगी नहीं, तो अगर कुछ होगा तो घटेगी ना।
नहीं जा जा ही नहीं सकती। केजरीवाल की गिरफ्तारी ने कितना असर डाला है?
केजरीवाल ने जो वहां अलग लड़ाया था, अब केजरीवाल और कांग्रेस का अलायंस हो गया वहां। तो आप पिछले विधानसभा के 150 सीट को भूल जाइए, उसके पिछले विधानसभा के 99 और 117 को याद रखिए,
कांग्रेस और बीजेपी।
उसको याद रख लीजिए। उतना ही कड़ा चुनाव गुजरात में हो रहा है।
अच्छा।
हाँ, और अगर दरबार लोगों ने इधर वाकई वोट कर दिया जो लाखों की, हज़ारों लाखों की रैली हुई है, राजकोट की रैली तो बहुत भयंकर रैली थी। तो तो 26 में से बीजेपी बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी तो 20 आएगी।
आप लमसम कितना वहाँ करने वाले हैं? अच्छा।
छह सीट वहाँ नुकसान हो सकता है,
इंडिया अलायंस को जा रहा है।
जा सकती है।
इसके अलावा हम किस स्टेट को पकड़ें जिस पर आप बोलेंगे? दिल्ली पकड़े कि Bihar पकड़े?
गुजरात गुजरात राजस्थान बच गया अभी।
राजस्थान बताइए।
राजस्थान में भी ये, ये, एक तो राजपूत का नाराज़गी का असर राजस्थान में है, जाट नाराज़गी का असर राजस्थान में है।
हाँ वो उसका असर है।
उत्तर राजस्थान पूरा जाट डोमिनेटेड है। जाट को डोमिनेट करने की बीजेपी की रणनीति एक्सपोज हो गई है। हरियाणा में जहाँ उनकी होम स्टेट थी उसको सीएम बनने नहीं दिया।
हम्म।
पश्चिम उत्तर प्रदेश के जाट लोगों को कोई बड़े पद नहीं मिले।
किसान आंदोलन भी था इस बीच में।
किसान आंदोलन में जाट नाराज़ हुए।
हम्म।
राजस्थान के जो उत्तर राजस्थान के जाट थे उनको भी कोई बहुत बड़ा फ़ायदा बीजेपी से हुआ नहीं है। तो जाट लोगों को ये जनरल फीलिंग है कि मोदी जी की जो भाजपा है वो हमारे बहुत हित में नहीं है, क्योंकि मोदी जी जितना एग्रेसिव होके ओबीसी ओबीसी अपने आप को प्रोजेक्ट करते हैं तो जाट को लगता है कि फिर मैं नहीं हूं इसमें।
अच्छा।
तो जाट का नाराजगी, राजपूत की नाराजगी, थोड़ी अपनी एंटी इनकम्बेंसी, वसुंधरा का किनारे खड़े होके देखना।
अच्छा, पर्यवेक्षक की भूमिका में होना।
हाँ, जैसे बेनीवाल क्यों इस बार इनके साथ नहीं है?
हम्म।
तो हनुमान बेनीवाल इनके साथ नहीं है, वो उनके साथ लड़ रहा है।
हम्म हम्म।
पिछले बार तो बेनीवाल इनके साथ था ना, 24 सीट बीजेपी, एक सीट बेनीवाल की।
जी हाँ जी हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो ये, और भजन लाल शर्मा का पकड़ नहीं होना,
और महारानी की नाराजगी है ही,
नाराजगी ना कहो तो इतना तो है ही ना कि वो सक्रिय नहीं है।
प्रभाव तो डालेगी ही।
तो अगर वो भी पांच सात सीट नुकसान वहां होता है, अठारह उन्नीस सीट आती है, पांच छह सीट वहां कम होगी।
जाटों का नाराजगी, ठाकुरों की नाराजगी, महारानी की नाराजगी।
अग्निवीर योजना का नाराजगी है, वो पूरा अग्निवीर का बेल्ट शुरू हो जाता है।
अच्छा। हाँ, पूरा
आप राजस्थान से शुरू करो, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, पश्चिम उत्तर प्रदेश, ये पूरा अग्नि, हिमाचल प्रदेश पूरा अग्निवीर का बेल्ट है, जहां से सेना में बड़ी संख्या में लोग जाते हैं।
पश्चिमी पश्चिमी उत्तर प्रदेश। तो आप ये बोलना चाहते हैं यहाँ राहुल गांधी का प्रभाव ज़्यादा है कि मोदी का प्रभाव दिखाई दे?
नहीं नहीं, राहुल गांधी ने इन मुद्दों को बहुत अच्छे से उठाया है। राहुल गांधी को पर्सनल पीएम बनाने के नाम पर वोट करेंगे तो अभी भी शायद उतना समर्थन ना मिले,
अच्छा।
लेकिन
हाँ हाँ।
जब आप मोदी के खिलाफ में उसकी भूमिका की बात करेंगे तो लोग कहेंगे कि राहुल गांधी ने इस मुद्दे को दमदारी से उठाया है।
यदि हम गुजरात, राजस्थान और ये दो स्टेट मिला देते हैं तो छब्बीस दूना बावन, बावन ही सीट, इक्यावन, इक्यावन में इंडी को कितना मिल रहा है?
इक्यावन, दस और चालीस ऐसा होगा तो दस नुकसान ही होगा ना, ग्यारह नुकसान ही तो होगा, दोनों मिला के ग्यारह का नुकसान होगा अगर चालीस भी आता है तो। और चालीस बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, हाँ चालीस खराब परफॉर्मेंस नहीं है।
अच्छा।
तो बड़ा गणित गण
मतलब मोदी के नाम पर अगर वोट पड़ रहा है अभी भी तो 40 तो आ जाएगी, ये मानो आप, लेकिन 10-11 तो फिर भी घट रही है, लॉस है।
है ला लॉस है लॉस है। अब हम लोग किधर चले Uttar Pradesh चले कि Bihar है?
ये हो गया। अब इसके बाद बचा यादव बेल्ट जो Uttar Pradesh Bihar है, ये 120 सीट है।
हाँ वो बड़ा वो, मैं Bihar से ही ले लूँ पहले।
ये दोनों मिला के 120 में से बीजेपी की 79 सीट थी।
120 में।
हाँ 79, ठीक है।
हम्म
22 और दो 24 सहयोगी दल की सीट थी।
हम्म
Bihar में बीजेपी की 17 सीट थी, 17 लड़े थे, 17 के 17 जीते।
ठीक है।
इसके 17 लड़े थे नीतीश के, 16 जीते थे।
नीतीश। ठीक तैतीस।
पासवान के चिराग के लड़े थे 6, 6 के 6 जीते थे, उनतालीस सीट जीते थे।
इकतालीस हाँ।
अभी जो Bihar की स्थिति है और खासकर जो पिछला Bihar का चुनाव हुआ है विधानसभा का, और नीतीश का प्रभाव घट गया है, जो कुछ है अकेले मोदी जी हैं, उसमें देखते हुए अगर आप बहुत अच्छा परफॉर्म भी बीजेपी करेगी तब भी तो घटेगी। नीतीश ने जो 17 लोग लड़ रहे हैं, नीतीश के 16 लोग, उसमें से 6 जीतेंगे अधिकतम।
अरे वाह क्या बात हो।
वही सीटों का नुकसान एनडीए को हो रहा है।
दस सीट सीधे सीधे।
बीजेपी जो 17 लड़ रही है वो शायद अभी भी 13-14 जीत जाए,
अलायंस घाटे में जा रहा है।
अलायंस घाटे में जा रहा है। तो वहाँ 40 में से उनतालीस सीट आपकी थी एनडीए की, 25 आएगी तो 14 का नुकसान है,
हम्म। बहुत बड़ा नुकसान है बड़ा नुकसान है।
30 भी आएगी तो 9 का नुकसान है।
नुकसान है। हम्म हम्म।
नुकसान ही है ना, बढ़ कहाँ रहा है? तो 370 कहाँ पहुँच रहा है,
नहीं पहुँच रहा है।
400 कहाँ से आ रहा है? हर जगह तो नुकसान हो रहा है।
अब वो अंत में कंक्लूजन मैं आपसे पूछूँगा।
अब जो यूपी आ जाओ आप, यूपी में, यूपी में 80 में चौंसठ थी इनके पास, दो अपना दल की, बैसठ बीजेपी की, हाँ ठीक है।
हाँ Uttar प्रदेश की 80 सीटें हैं। हम्म। चौसठ।
उसके बाद एक कांग्रेस की थी पैंसठ, पाँच सपा की थी, दस बसपा की थी।
हम्म।
बसपा सपा का अलायंस था, इसलिए वो पंद्रह सीटें आई थी।
हम्म।
यूपी होप में बीजेपी होपफुल थी कि इस बार पचहत्तर आएगी, लेकिन जिस तरीके का जन विरोध पूर्वी लखनऊ से पूर्वांचल के तरफ, नहीं लखनऊ से पूर्व की तरफ, पूर्वांचल के तरफ दिख रहा है, जो हजारों लाखों की संख्या में भीड़ आ रही है।
पश्चिम की ओर पश्चिम पूर्वांचल के क्षेत्र में।
और ये बात हमने 2022 के चुनाव में भी महसूस की थी। 2022 के चुनाव में भी योगी के सरकार के खिलाफ में जो आक्रोश था वो इसी इलाके में ज्यादा था।
जबकि ये एरिया भी उन्हीं का है पूर्वांचल।
उस समय तो योगी के नाम पे आप जीत के आ गए कि योगी को एक मौका और,
हम्म हम्म।
अब तो योगी के भी दो मौके हो गए, आपके भी दो मौके हो गए।
दस दस साल दोनों के हो गए ना, दो दो बार जीत गए।
हो गए हो गए।
तो अगर ये पलटेगा तो अलायंस भले ना हो बसपा सपा का, आप ये मानो कि बीजेपी साठ पा जाए बहुत है।
तो फिर वहीं तो पहुँच गए बासठ चौसठ।
हाँ तो बढ़ा देगा वहाँ भी।
यदि मैं उत्तर प्रदेश की सिर्फ़ 80 सीट की बात कर रहा हूँ मैं 80 सीट में बासठ चौसठ एनडीए अलायंस, अब इसमें आपको
हाँ। पचास भी आ सकती है ना बीजेपी।
आ सकती है कि आने की पूरी संभावना ऐसी है।
नहीं नहीं, देखिए वहाँ पर जो विरोध है, कम मार्जिन से सीटें डिसाइड होंगी पूर्वांचल की, तो पूर्वांचल की और वो सहारनपुर की बेल्ट की। तो वहाँ पर दलित और मुसलमान मिलकर चुनाव हरा रहे थे। दस सीट जो बसपा जीती थी वो दलित और मुसलमान का कॉम्बिनेशन था।
हम्म।
अब उसमें सब बसपा कितनी जीत पाएगी ये देखने वाली बात है। और अगर सपा बसपा में मुस्लिम वोट का बंटवारा हुआ तो बीजेपी को फायदा होगा, और अगर नहीं हुआ, चतुराई से वोट हुआ, टैक्टिकल वोटिंग जिसको कहते हैं, तो वहाँ अभी भी बसपा छह सात सीट जीतेगी। लेकिन बसपा की सीटें अंततः बीजेपी को सरकार बनाने में मदद करेंगी।
अच्छा।
वो बीजू जनता दल के बाद दूसरी पार्टी है बसपा जो तुरंत मदद करेगी।
हम्म। पूरी गणित ही अलग है यहाँ पर।
हाँ हाँ तो तो सपा कांग्रेस गठबंधन को हर हालत में बस बीजेपी को अगर सरकार बनाना बनाने से रोकना है तो 50 पे रोकना पड़ेगा।
तो जी जी बोलिए।
यूपी में अगर 50 क्रॉस नहीं की तो आप ये मानिए कि सरकार बदल जाएगी।
एनडीए की बद, भाजपा की बदल जाएगी?
हाँ, भाजपा की 50 50 सर नहीं क्रॉस की तो सरकार बदल जाएगी।
अच्छा।
हाँ, फिर फिर Bihar में भी ये 25 नहीं पहुँचेंगे,
बस मैं यही जानना चाहता था कि इधर पचास है तो Bihar में
वहाँ भी 25 नहीं पहुँचेंगे।
हाँ पूर्वांचल जो बड़ा पश्चिमी
हाँ, तो आपको 14 और 14 28 सीट का तो यही नुकसान हो जाएगा।
अरे क्या बात है। तो इसकी वजह क्या हो सकती है? सिर्फ़ वो
फटीग होता है, 10 साल हो गए वही वही देख के आदमी बोर हो जाता है।
राजा भैया भी इसमें प्रभाव डाल रहे हैं क्या?
राजा भैया तो बहुत लिमिटेड है, वो प्रतापगढ़ के आसपास के इलाके में उनका लिमिटेड प्रभाव है, लेकिन वो एक बताता है ना कि लोग जो मंत्रमुग्ध थे मोदी से, अब नहीं है।
अच्छा। तिलस्म ढाहा है।
और होता ही है, आप हर आदमी को साथ हर समय बेवकूफ नहीं बना सकते, आप हर आदमी को कुछ समय के लिए बेवकूफ बना सकते हैं, हर आदमी को हम हमेशा के लिए बेवकूफ नहीं बना सकते।
एक सौ उनतीस सीट होती है इन दोनों को मिलाकर।
एक सौ उनतीस, एक सौ बीस,
120 सीट होती है Bihar और उत्तर प्रदेश को मिलाकर।
हाँ,
तो इंडिया अलायंस को कितना दे रहे हैं और भाजपा को और इंडिया अलायंस को कितना दे रहे हैं?
मैं वह रहा हूँ ना कि बीजेपी की बहुत अच्छी स्थिति रहेगी तो ये दोनों मिला के पचासी जीतेंगे।
पचासी।
हाँ, अलायंस मिला के।
अच्छी स्थिति में।
हाँ, और घट खराब होगी तो सत्तर तक आएँगे।
अब कौन सा स्टेट पर है? जैसे कि हमारे हाथ में हरियाणा है, पंजाब है, हिमाचल है।
हरियाणा इनकी स्थिति खराब है। हरियाणा में जो चौट, दुष्यंत चौटाला ने पिछले विधानसभा में जाट वोटों में बंटवारा किया था, जिसके कारण खट्टर की सरकार 40 विधायक ले आए थे। हार तो गई थी खट्टर की सरकार, 90 में 40 ही आए थे। फिर बाद में दुष्यंत चौटाला के समर्थन से सरकार बन गई, नहीं तो पिछले ही बार हार गए थे ये। तो इस बार वहाँ पर हरियाणा में 10 की 10 सीट नहीं आएगी, आधी आधी हो जाए तो बहुत अच्छा है, नहीं तो कांग्रेस की छह भी आ सकती है,
अच्छा।
क्योंकि वहाँ कांग्रेस और आपका गठबंधन है।
और दिल्ली?
है?
हाँ बताइए बताइए, पहले हरियाणा को बताइए।
दिल हाँ कांग्रेस और आप, वहाँ भी वही है, अग्निवीर, जाट, दलित, ये सब अगर एक साथ वोट करेंगे, दलित और जाट अलग अलग वोट करते रहे थे, लेकिन अगर एक साथ वोट करेंगे तो ये साफ है।
हाँ। तो छः चार।
और खराब परिणाम हरियाणा चौंका सकता है।
और दिल्ली?
दिल्ली में मैं मानता हूँ कि दो तीन सीट बीजेपी हार सकती है,
अब ये सात के सातों उसी की।
साथ की साथ है, दो हारेगी तो वो कम, मतलब हर जगह कम ही तो हो रहा है। अब हिमाचल में चार की चार है, अगर एक भी हारी तो कम, उत्तराखंड में पाँच की पाँच है, एक भी हारी तो कम, पंजाब में दो सीट थी, पंजाब दो से ज्यादा बढ़ेगी नहीं, बल्कि घट ही सकती है क्योंकि अकेले लड़ रहे हैं, अकाली दल अलग है।
हम्म
कश्मीर में छह में से तीन थी, तो तीन से ज्यादा आएगी नहीं ना, बाकी तीन तो घाटी की सीटें हैं,
हम्म। तो तो खुद उतरे भी नहीं है वहाँ पर।
वो वहाँ की सीटें नब्बे परसेंट मुस्लिम इलाका है, घाटी की सीटें।
पंजाब और हिमाचल की क्या स्थिति देखते हैं आप?
पंजाब में तो बीजेपी तीसरे चौथे स्थान पे है ना,
कितना सीट पर कितना की सब?
दो जीते थे वो अकाली दल के सहयोग से, होशियारपुर और गुरदासपुर,
हम्म।
सन्नी देओल और एक और कोई जीते थे, तो वो दो सीटें उनको बचाना चुनौती है। हिमाचल में चार की चार जीते थे, एक आध सीट हार गए, वो कांगड़ा वाला बेल्ट है जहां पे अग्निवीर का बहुत विरोध है, या मंडी में विक्रमादित्य सिंह लड़ रहे हैं, विक्रमादित्य इसको कंगना को हरा सकते हैं।
हम्म। बहुत टफ सीट है वो।
हाँ, बड़ी सीट भी है बहुत, तो कम ही होना है ना।
हम्म।
उत्तराखंड में पांच की पांच है, एक आध भी कम हुई तो कम होना है,
होना है कम।
<laughs> बढ़ेगी तो नहीं ना।
ये पूरा बेल्ट जो अभी हम लोग चर्चा किए हैं, हरियाणा, पंजाब, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, तो ये तो बड़ा नुकसान पहुंचाने वाला आप दिखाई दे रहा है।
तो भाई मेरा यही तो कहना है कि मैं जो ये कह रहा हूं कि 303 पिछले बार भाजपा का अकेले और तीन सौ बावन एनडीए का, वो उससे नीचे ही आना है। इसलिए मैं पूरे विनम्रता से प्रशांत किशोर जी से सहमत नहीं होता हूं।
हाँ, केवल लहर ही जो हमको दिखाई नहीं दे रही है,
ये सवाल मैं पूछने वाला था, आप बता दिए।
केवल लहर ही हमको जो दिखाई नहीं दे रही है और बहुत लोगों को दिखाई नहीं दे रही है, हो सकता है उनको दिखाई दे रही हो, या वो केवल इस भरोसे हो कि लोगों के पास विकल्प नहीं है इसलिए लोग मजबूरी में फिर वोट करेंगे मोदी को, इस इस भरोसे अगर वो कह रहे हो तो अलग बात है। अदरवाइज बीजेपी की 303 सीट आने की कोई संभावना नहीं है,
मैं चार तीन कमेंट्स,
350 सीट आने की एनडीए की कोई संभावना नहीं है।
मैं तीन सवाल एक साथ कर देता हूँ। जब चुनाव शुरू हुआ था तो 400 पार का स्लोगन पार्टी का था, एक पार्टी का, कि हम इतना, वो भी मैं सेफोलॉजिस्ट
370 पार पार्टी और एनडीए के लिए 400,
400 पार। दूसरा, जब इस बिटवीन द इलेक्शन मशहूर आपके साथी प्रशांत किशोर सेफोलॉजिस्ट ने साफ साफ कह दिया 300 प्लस, थ्री not three के अंक है उनका, हाँ हाँ बीजेपी आएगी।
उससे प्लस बीजेपी आएगी।
फिर एक और आपके साथी हैं जिनके साथ आप बहुत टेबल टॉक किए हैं, योगेंद्र, वो 255 जा रहे हैं। मैं सवा चार सौ सीट को देखते हुए और आपके नज़रिए से जो पाँच सौ तिरालीस बयालीस सीट है, Sudiep Shrivastava क्या अंक देते हैं एनडीए को, इंडिया अलायंस को, भाजपा को या कांग्रेस
भाजपा अकेले 250 के आसपास और ए, ए, जो एनडीए पांच सौ तिरालीस पे, हाँ हाँ, अच्छा परफॉर्मेंस पे भाजपा अकेले 250 के आसपास, खराब परफॉर्मेंस पे भाजपा 225।
को? मैं 542 में बात कर रहे हैं ना, हम पाँच सौ तिरालीस में बात कर रहे हैं ना। हम्म। अच्छा, 250।
हाँ, उसके बाद लहर है फिर।
तो आप योगेंद्र यादव, अच्छा,
जो देखिए, जो हम हमारा विश्लेषण समीकरण और ग्राउंड पोजीशन के हिसाब से है कि किस वर्ग ने किधर वोट किया होगा उस हिसाब से, तो अच्छे परफॉर्मेंस में बीजेपी 250, खराब परफॉर्मेंस से बीजेपी सवा दो सौ।
अच्छे परफॉर्मेंस में तो फिर एनडीए की सरकार बनेगी।
एनडीए की सरकार तो अभी बनने की चांसेस है ही, ये तो आप इनकार नहीं कर सकते, क्योंकि 35 सीट करीब सहयोगी दल को आएंगी, 30 से 35, 30 से 35 सीट।
हाँ, तो ढाई सौ पचासी हो ही जाएंगे लोग।
हाँ, और बीजू जनता दल और बसपा जैसी पार्टियां बीजेपी की तरफ जाएंगी।
तो यानी योगेंद्र यादव के आप उनकी को समर्थन नहीं कहूँगा क्योंकि आपका एक अलग अध्ययन होता है, तो आप दूसरे सेफोलॉजिस्ट के इर्द गिर्द ही है, आपका मानना है कि एनडीए की सरकार बन सकती है, भाजपा की नहीं, यदि लहर नहीं आई तो।
हाँ। हाँ, और, और अपोजिट लहर आई तब ही इंडी की सरकार बनेगी, इंडिया की।
तब इंडी के अपोजिट लहर में कितना देना चाहते हैं?
अपोजिट लहर में बीजेपी 200 के आसपास आ जाएगी, फिर खेल ही खत्म हो जाएगा उसका।
वर्तमान स्थिति में कांग्रेस को कितना दे रहे हैं?
वर्तमान स्थिति में कांग्रेस 100 नहीं पहुंच रही है, लेकिन उसकी सीटें बढ़ रही है।
हाँ सीधे बावन से सीधे सौ
सौ नहीं पहुंचेगी। तीन तीन फिगर में पहुँचना उसके लिए कठिन है। तीन फिगर में कांग्रेस पहुँच गई। देखो आप, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल। दो सौ बहत्तर,
मैजिक है।
दो सौ बहत्तर, दो सौ बयासी, सॉरी, दो सौ बयासी, दो हज़ार चौदह में बीजेपी पाई, कांग्रेस पाई चौवन,
हम्म ठीक है। हम्म हम्म।
तीन सौ छत्तीस,
हम्म हम्म हम्म।
ठीक, तीन सौ तीन पाई बीजेपी,
बावन इधर आ गए।
बावन इधर आया, ठीक है, साढ़े तीन सौ।
हम्म हम्म हम्म।
उसके पहले जाइए, उसके पहले 206 पाई कांग्रेस, 116 पाई बीजेपी।
हम्म। हम्म।
उसके पहले जाइए 140 140 दोनों पाए, उसके पहले जाइए तो ये 300 से साढ़े तीन सौ सीटें ऐसी हैं देश में जो कांग्रेस और भाजपा में बढ़ती है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
अगर भाजपा सवा दो सौ पा रही है तो कांग्रेस 100 के आसपास रहेगी, भाजपा सौ दो सौ पा रही है तो कांग्रेस 100 क्रॉस कर जाएगी। जब अटल जी के समय में एक सौ छियासी पाई बीजेपी तो कांग्रेस 116 आ गई,
हम्म हम्म। <clears throat> ठीक है।
ठीक है।
हम्म।
तो जितना डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट है बीजेपी की सीटें, कांग्रेस की सीटें कई जगहों पर, तो जितना अगर 250 सीट बीजेपी की आ रही है तो कांग्रेस की सीट 70 80 आएगी, 80 आएगी,
एक चीज़ और समझ लेना चाहता हूँ, आप उड़ीसा जब ज, हम बातचीत के दौरान लगभग लगभग हमने पूरे देश को कवर किया है, उड़ीसा में जब मैं सवाल किया तो 10 साल का एंटी इनकम्बेंसी की आपने बात किया, उत्तर प्रदेश में भी आया एंटी इनकम्बेंसी की बात किया। जब हम पूरे पैन इंडिया देखते हैं तब आप मोदी की एंटी इनकम्बेंसी आप
है ना, है ना, इसलिए तो लहर नहीं है। मोदी के सरकार से लोगों को एक नाराजगी भले ना हो, निराशा जरूर है कि जितना उम्मीद किए थे उतना परफॉर्मेंस नहीं है। कोर मुद्दों पे अच्छा है कि राम मंदिर बोले थे बना दिए, कश्मीर बोले थे कर दिए, है ना। बाकी हिंदू मुसलमान में वो रोज मुसलमानों को तंग कर रहे हैं, वो, वो उसके जो कोर वोटर है उनको अच्छा लगता है। लेकिन इसके आगे रोजगार, व्यवसाय, महँगाई, ये जो जीवन है, इसमें जो मोदी से उम्मीद थी लोगों को, उसमें परफॉर्मेंस नहीं है मोदी का। उसमें परफ-, उस, और इस बात को इस बार कांग्रेस और विपक्षी दल उभारने में बहुत सफल हुए हैं।
तिलस्म तोड़े हैं।
हाँ कि ये ये, ये कुछ जादूगर नहीं है ये। ये बेवकूफ़ बनाते हैं।
कहने का अर्थ है कि
अब आप देखो ना, लोग उसको दिख भी रहा है ना, आपकी ट्रेनें घंटों लेट चल रही हैं और वंदे भारत चला के आप पिक्चर खींच रहे हैं कि भाई रेलवे तो भारत में दुनिया की सबसे अच्छी हो गई, जबकि सच्चाई ये है, हम सब जानते हैं, माने मोदी का कोर समर्थक जानता है कि रेलवे का मोदी सरकार ने बाजा बजा दिया है।
सेफोलॉजिस्ट Sudiep Shrivastava का कहना है, यदि जिस स्थिति में जिस ढर्रे पर चुनाव चल रहा है, मतदान हो रहा है, 250 से अधिक अच्छी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी को सीट नहीं मिलने जा रही है। यदि लहर रहा मोदी का, यदि 250 के ऊपर पार जाता है तो मान लिया जाएगा कि मोदी का जलवा अभी भी बरकरार है। जानकारी देते चलें, प्रशांत किशोर, योगेंद्र यादव के साथ ही Sudiep Shrivastava भी देश के नामचीन सेफोलॉजिस्ट में गिने जाते हैं और समय-समय पर इनका आकलन विश्लेषण खरा उतरता है। देखने वाली बात है, 4 जून की तो बात है, चंद दिनों की बात है कि सब कुछ यदि उत्तर प्रदेश में 50 सीट इन्होंने पार किया तब तो बीजेपी की सरकार बनेगी। हाँ, Sudiep Shrivastava इस बात से इनकार नहीं करते हैं कि एनडीए की सरकार नहीं बनेगी, यानी बनेगी। हमें और आपको इन विचारों के साथ 4 जून का इंतजार करना पड़ेगा। उसी दिन पता चलेगा कि तीनों मशहूर सेफोलॉजिस्ट में किसका आंकड़ा सरकार बनाने के बहुत करीब या सरकार बनाते हुए नजर आ रहे हैं। श्रीवास्तव जी, आपने समय दिया, इसके लिए आपका बहुत शुक्रिया और दर्शकों को नमस्कार।